दोस्तों, आप देख रहे हैं sundar bihar. आज का चारा बनाने का तरीका है katla machhli के बारे में और कॉमन कार्प और मृगल मछली के लिए। दोस्तों, इस चारा में कभी-कभी rohu मछली भी पकड़ लेती है, लेकिन स्पेशली ये katla machhli, कॉमन कार्प और मृगल मछली के लिए। मृगल मछली थोड़ा पकड़ती है, लेकिन कतला और कॉमन कार्प इसमें ज़्यादा शिकार होता है दोस्तों। तो अगर आपके तरफ katla machhli है, छोटी है या बड़ी है, पाँच किलो दस किलो की है या इससे ऊपर ज़्यादा बड़ी है, तो आप इस चारा का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, ये पुराना तरीका है, इस तरीका से katla machhli का हम लोग शिकार करते हैं। आप भी आजमाइए इसको जिस तरीका से मैं बता रहा हूँ दोस्तों। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं। इसके लिए क्या-क्या चीज़ लेंगे हम दोस्त, थोड़ा-थोड़ा हम बनाएंगे, थोड़ा-थोड़ा डाल करके आपको दिखाएंगे। इसके हिसाब से आप कम या ज़्यादा बना सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले katla machhli के लिए हम चारा जो बनाएंगे उसके लिए हम क्या लेंगे, ये देखिए, थोड़ा सा हमने खाने वाला सोडा लिया है। ये खाने वाला सोडा है, ये katla machhli के शिकार के लिए इस्तेमाल होता है। दोस्तों, अगर मृगल मछली का आप शिकार करना चाहते हैं इस चारा से, तो ये खाने वाला जो सोडा है इसको आप नहीं डालिएगा, या थोड़ा सा डालिएगा, बिल्कुल थोड़ा सा, थोड़ा सा डालेंगे तो चलेगा। अभी हमने थोड़ा ज़्यादा डाला है, जितना हिसाब से चारा बनाऊंगा। तो अगर आप मृगल मछली का शिकार करेंगे तो थोड़ा सा डालिएगा। अगर सब जैसे कतला, कॉमन कार्प, रोहू, इस तरह की मछली सब मिक्स आप शिकार करना चाहते हैं तो इसको थोड़ा सा डालिएगा। लेकिन कतला और कॉमन कार्प का शिकार करना चाहते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा, तो कोई बात नहीं है। उसके अलावा हम क्या डालेंगे, ये देखिए, सबसे पहले हम ये दिखाते हैं। देखिए, यह है सोयाबीन। लगभग हम इसको 10 पीस लेंगे सोयाबीन का। 10 पीस सोयाबीन लेकर के इसको क्या करेंगे, बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। पीसने के बाद से हम इसके अंदर मिलाएंगे। तो देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पर पीस चुका हूँ और ये है सोयाबीन। सोयाबीन को हमने पीस करके पाउडर बना लिया था। अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छी तरीका से मिला लेंगे। पहले शुरू में ही मिला लेंगे, क्योंकि ज़्यादा चीज़ इसमें मिलाने के बाद से अच्छा से मिक्स नहीं होगा। तो दोस्तों पहले मिला लेंगे। इसमें हमने दो चीज़ अभी डाला है, तीसरा चीज़ डालेंगे हम इसमें गेहूं का आटा। गेहूं का आटा, देखिए गेहूं के आटा लगभग हम एक कप डालेंगे। यहाँ पर हमारे पास कम है तो इसको हम थोड़ा बढ़ा लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, एक कप हमने गेहूं का आटा ले लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, इसके अंदर मिलाएंगे। जो जो चीज़ हम डालेंगे उसको सूखा हुआ ही इस तरह से हम अच्छा तरीका से मिलाएंगे। देखिए, इसके बाद से हम इसमें डालेंगे एक कप मकई का आटा। जी, मकई यानी कॉर्न जो होता है उसका पाउडर हम डालेंगे, यानी पीसा हुआ कॉर्न डालेंगे। तो देखिए अभी तक हमने इसमें क्या-क्या चीज़ मिलाया है।
इसके बाद से हम डालेंगे इसमें मकई का आटा। तो देखिए दोस्तों, ये है मकई का आटा, लगभग आधा कप हम डालेंगे, तो हम अंदाज से लगभग आधा कप डाल दे रहे हैं। देखिए तो ये है मकई का आटा, लगभग हम आधा कप डाल दिए। इसको भी हम इसके अंदर मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद से दोस्तों इसको हम बताएंगे चारा बनाते हुए कि इसको हम चराई में किस तरह इस्तेमाल करेंगे और हुक में किस तरह से लगाएंगे। तो देखिए इतना चीज़ हमने मिलाया। उसके बाद से हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा चना का पाउडर, यानी चना का बेसन जो चना से पीस करके बनाते हैं। दोस्तों आपको ख्याल रखना है, बेसन नहीं डालना है, बल्कि चना जो चना का सत्तू जो होता है उसको चना का सबूत चना जो होता है पीस करके बनाया जाता है, वो ये है। तो आधा कप से थोड़ा सा कम है, इसको डालेंगे हम। देखिए अब इसको हम अच्छा तरीका से मिलाएंगे दोस्तों, ये बिल्कुल अच्छा तरीका से मिला देंगे। मिलाने के बाद से जब अच्छा तरीका से मिल जाएगा तब हम इसको गूंधेंगे। ये katla machhli के लिए बेहतरीन चीज़ है। आप इसके हिसाब से कम या ज़्यादा बना सकते हैं। अगर आपके तरफ katla machhli बहुत ज़्यादा है तो खाने वाला सोडा जितना मैं डाला था उतना डाल सकते हो, उसके हिसाब से आप कम या ज़्यादा चारा बनाएंगे तो डाल सकते हैं। अगर मिर्गल मछली है तो खाने का सोडा थोड़ा कम डालिएगा। अब हम क्या करेंगे, इसको गूंधेंगे। देखिए दोस्तों, गूंधने से पहले एक ट्रिक है जो बताना ज़रूरी है। जब भी आप katla machhli ka chara बनाएंगे, उसको गूंधेंगे तो ध्यान रखना है आपको, जिस पानी से आप गूंधेंगे उसमें आपको क्या करना है, थोड़ा सा इलायची डालना है। यानी मैंने कम बनाया है इसके लिए यहाँ देखिए मैंने एक इलायची डाला है। ये लगभग आपको 10 मिनट, 15 मिनट, आधा घंटा पहले इलायची को डालना होगा। डालने के बाद से क्या करेंगे, उसी पानी से आप चारा को गूंधेंगे। ध्यान रखना है इसको पीस करके चारा के अंदर नहीं डालना है दोस्तों, सिर्फ इसका हमें खुशबू चाहिए। तो इसके लिए आप आधा घंटा 20 मिनट पहले पानी में डाल देंगे तो उसका खुशबू निकल करके पानी में मिक्स हो जाएगा। अब क्या करेंगे, इस पानी से हम गूंधेंगे चारा को। ये बताना ज़रूरी था दोस्तों, ये ट्रिक है katla machhli के लिए, खुशबू उसको ज़्यादा पसंद है। आप इसमें दालचीनी भी डाल सकते हैं और इलायची भी डाल सकते हैं, तो जो आपको संभव हो वो डाल सकते हैं। अगर इलायची आपके पास है तो इलायची डालिए, दालचीनी है तो दालचीनी डालिए। तो देखिए हम इसको अच्छा तरीका से गूंधेंगे और गूंथते हुए मैं आपको बताऊंगा इसका जो चराई है वो भी आप किस तरह से बनाएंगे और चारा किस तरह से बनाएंगे। तो देखिए हम इसको पहले गूंथ लेते हैं, गूंथने के बाद से आपको इसका तरीका बताते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसको हमने गूंथ लिया है। ध्यान रखना है आपको, जितना अच्छा तरीका से आप इसको गूंधेंगे थोड़ा सा आपका चारा जो है हार्ड होना चाहिए, सख्त होना चाहिए, ज़्यादा नरम नहीं होना चाहिए। तो इसको जितना अच्छा तरीका से गूंधेंगे आप उतना ये चिपचिपा होगा और हुक से नहीं निकलेगा। तो एक चीज़ ख्याल कीजिएगा, दो तरीके से हम katla machhli ka chara आपको हुक में लगाएंगे। मैं यहाँ सिंगल हुक में लगा के दिखा रहा हूँ, आप चाहे तो गुच्छा वाला हुक का इस्तेमाल करें या सिंगल हुक का इस्तेमाल करें। बेहतर होता है कि सिंगल हुक का आप इस्तेमाल करेंगे तो अच्छा रिजल्ट आता है और बबलर का इस्तेमाल करेंगे तो बेहतर रिजल्ट आएगा। तो देखिए दोस्तों, ये हमने कैसे बनाया, इस तरह से गोल और थोड़ा सा पतला लंबा। तो इसको हम हुक में कैसे लगाएंगे, इस तरह से देखिए, यहाँ इस तरह से हम हुक में लगाएंगे। देखिए ध्यान रखना है आपको, इसका जो नोक है यहाँ तक आना चाहिए। अब देखिए दूसरा तरीका ये है कि इसको हम गोल करके इस तरह से गोल करके लगाएंगे। तो क्या होता है कि जब कॉमन कार्प होगी ना तो ये उसके लिए ज़्यादा बेहतर है, कॉमन कार्प के लिए। देखिए यहाँ पर नोक हल्का सा निकला हुआ है तो हम कोशिश करेंगे नोक नहीं निकले, इस तरह से गोल लगाएंगे। ध्यान रखना है आपको, चारा आपका हार्ड होना चाहिए। और अगर बड़ी बड़ी कॉमन कार्प है, बड़ी बड़ी katla machhli है, तो आप क्या करेंगे, पूरा हुक आप ढक दीजिएगा इस तरह से। देखिए अगर बड़ी बड़ी मछली है तो, अगर छोटी मछली है तो हुक ढकने का ज़रूरत नहीं है, आप जिस तरह से मैं पहले बताया उस तरह से आप शिकार करेंगे। लेकिन अगर बड़ी बड़ी कॉमन कार्प है, katla machhli है, तो इस तरह से हुक को पूरा ढक दीजिएगा ताकि वो पूरा हुक एक साथ में खाए, ऐसे मुंह बा के आए, यानी मुंह खोल करके आए, ऐसे पूरा पकड़े। तो ध्यान रखिएगा इसका। अगर बड़ी बड़ी है पाँच किलो, आठ किलो, दस किलो की, तो इस तरह से आप हुक में लगाएंगे। और बबलर का अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो बेहतर है। देखिए दोस्तों इस तरह से ये katla machhli के लिए शिकार के लिए है, कॉमन कार्प के लिए है। लेकिन अगर मृगल मछली है, rohu मछली है, तो इस तरीका से आप हुक नहीं लगाइएगा, बल्कि मैं पहले जो दो तरीका बताया उस तरीका से लगाइएगा। अगर कतला, कॉमन कार्प, रोहू, मृगल मछली सब मिक्स है तो इस तरीका से नहीं लगाइएगा, क्योंकि इस तरह से कतला और कॉमन कार्प इसको खाएगी, लेकिन रोहू और मृगल को इस तरह से खाने में परेशानी होगा और वो बार बार इधर उधर से आपका धागा खींचेगी, बबलर बार बार हिलाएगी और आपको परेशानी होगा शिकार करने के लिए। लेकिन अगर कतला और कॉमन कार्प ज़्यादा है, बड़ी बड़ी है, तो आप इस तरीका का इस्तेमाल करें और आसानी से शिकार करेंगे। तो दोस्तों ये था हमारा कतला और कॉमन कार्प और रोहू और मृगल का के लिए चारा। ये तो चारा था और ये हमने बनाया है चराई।
जब भी आप कतला मछली का या दूसरे मछली का शिकार करेंगे, जो मैं पहले बताया था, तो आप ये चराई जो है पहले पानी में डालेंगे, पूरा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे और मछली का शिकार करेंगे। जब शिकार मिलना थोड़ा कम हो जाए तो फिर ये चराई डाल दीजिए, नहीं तो थोड़ा थोड़ा कंटिन्यू डालते रहिए, थोड़ा थोड़ा कंटिन्यू हल्का हल्का डालते रहिए और इस तरीके से शिकार कीजिए दोस्तों। ये मैं भूल गया था शुरू में बताने के लिए दोस्तों, इसके लिए सॉरी चाहता हूँ आप लोगों से, ये ज़रूरी था बताना, इसलिए वीडियो का आखिर में। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप शिकार करेंगे, शिकार करने के बाद से हमें ज़रूर रिप्लाई कीजिएगा। ओके दोस्तों, sundar bihar देखने के लिए शुक्रिया। अगर वीडियो अच्छा लगता है, अगर आपको शिकार मिलता है तो प्लीज़ वापस आकर के हमारे channel को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Okay, thank you.